नमस्कार बहुत बहुत स्वावट करता हूँ आप सबी लोगों का हमारे इस खास परोग्राम में मैं आपके साथ बिनित राय आज बताऊंगा आप लोगों को आज़ के राशी फल के बारे में जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि ग्रह न चत्रों में हमेशा कोई न कोई बदलाव होता रहता है और हमारे द्वारा आपको समय समय पर ग्रहों की दशा और उनके परिवर्तन के बारे में जानकारी हासिल होती रहती है हम आपकी राशियों के उपर ग्रहों के इन परिवर्तन की वज़ा से आपके उपर क्या प्रभाव पढ़ने वाला है इन सब की जानकारी समय समय पर मुहया कराते रहते हैं राशी फलका हमारे जीवन में बहुत ही महत्व होता है और राशी के अनुसार हम किसी भी ब्यक्ति के सवभाव और भविश से जुड़े हुई कई सारी जानकारीों को हासिल भी कर सकते हैं ग्रह गोचर और नक्षत्र के चाल के आधार पर ही राशी फलका भी निर्मार किया जाता है ग्रहों के चाल हमेशा बदलती रहती है से कुछ राशियों का भाग्य उदय होने वाला है जिससे के इनका भाग्य और किस्मत के तारे खुल जाएंगे आज का दिन आपके लिए कैसा रहेगा आज का दिन आपके जीवन में क्या-क्या बदलाव ला सकता है आपके इन सभी सवालों का जवाब आपको आज के इस राश के छेत्र में आपको बहुत सफलताएं मिल सकती हैं, रोजगार में आप लोगों को भायदा मिलेगा, पैसों से जुड़े हुए मामले सुलजेंगे, साती के साथ लंबी यात्रा पर जाना पड़ सकता है, बिजनेस में नई योजनाएं सामने आ सकती हैं, पैसों के मामलों में कोई कदम बढ़ाने से पहले अच्छी तरह से जाच लें, सुनी सुनाई बातें और अफवाहों पर ध्यान ना दें, रोजमर्रा के कामकाज से धनलाब हो सकता है, पार्टनर को आप से फायदा हो सकता है ब्रिशब राशी, ब्रिशब राशी वालों को आज सभी लंबित कारियों को पूरा करने के लिए ये एक अच्छा दिन है, ब्योसाय में साज़ेदार से मन मुटाव हो सकता है, किसी पर भी आप बहुत जल्दी विश्वास कर लेते हैं, जो कि आपके लिए बहुत गलत है ब्रजदी की लोगों के साथ गलत फैमी हो सकती है, स्वास्त पर ध्यान देना बहुत जरूरी है, क्योंकि पेट और रक्त संबंदी रोग पैदा हो सकते हैं मिथुन राशी वालों को आज आपका आत्म विश्वास बढ़ेगा, खुद के हर काम में आपको सफलता प्राप्त होगी, स्वास्त के रोजगार में आप लोगों को मुनाफ़ा हो सकता है, जो आपके मन को शान्ती देगा महत्वपूर्ण कारियों में मन नहीं लगने से कारियों में असफलता के इस्तिते भी संभावित है, दिन की शुरुवात परिशानियों से होगी, लेकिन शाम तक समय आपके अनुकूल रहेगा, थंडे जल से बचकर रहना आपके लिए बहुत जरूरी है, प्रेम में सफलत मिलने से पुरानी हताशा दूर हो सकती है, करकराशी, करकराशी वाले आज अपने दुश्मनों पर भारी रहेंगे, अपने मन मौजी बरताव पर काबू रखें, कोट का चहरी के फैसले आपके हित में आएंगे, आर्थिक इस्तिती नाजुक ऐसी अनुभूती प्रतीत भाग्य की अनुकूलता का लाब उठाएं, नौकरी बदलने का मन होगा, मन चाही सफलता के न मिलने से आप तनाव में रहेंगे, मित्रों से मतभेद संभव है, इसलिए आप मित्रों से संभल कर रहें, विद्यार्तियों का पढ़ाई में ध्यान कम लगेगा, कारशित्र मे भी विस्तार हो सकता है, बिना सोचे समझे, निवेश करने पर ठगे जाने की अशंका है, इसलिए निवेश करने से पहले, आप सोच समझ जरूर करें सिंग राशी सिंग राशी वालों को आज आप बहुत ही बहादूर दिल और सकरात्मक द्रिश्टी कोण के साथ समस्याओं का सामना करेंगे, आपको अपने प्रियजनों के साथ बहुत ही घमंडे या आकरामक होने से बचना होगा, बहुत ज्यादा काम का तनाव आपको परिशान कर सकता है, मोज मस्ति का आप अनन्द उठाएंगे, मेहनत से अत्यधिक सफलता मिलने वाली है, सिंग राशी वालों को आज खुद पर भरोशा करके और धैर और ध्रिन संकल्प के साथ आगे बढ़ने के आपको जरूरत है, अपनी संतान से आपको खुश्खबरी प्राप्त हो सकत है, कन्याराशी, कन्याराशी वाले मान प्रतिष्ठा में व्रिद्धी होने से खुश रहेंगे, परिजनों से सहयोग और लाब मिलेगा, क्रोध समय में आपकी बरबादी हो सकती है, इसलिए आप अपने क्रोध पर काबू करें, अगर आप चीजों को बहतर बनाना चाहते ह तो दया और प्रेम की पेशकस करें, आपके परिचे शेत्र का विस्तार होगा, और बहुत ही महत्वपुन लोगों के साथ आपका परिचे अनायास ही होता चला जाएगा, आप सभी पारिवारी कर्जे खत्म करने में कामियाब रहेंगे, नौकरी और व्यापार में उन्नती के साथ ही सम्मान में भी ब्रिद्धी हो सकती है, तुला राशी आपके घर किसी महमान के आने की संभावना है, आपका कम्यूनिकेशन और काम करने की शम्ता असरदार सिद्ध होंगे, आपके इंकम में बढ़ोतरी हो सकती है, परिवार के साथ एक मज़ेदार दिन की योजन बनाई जाएगी, आपके माता पिता का स्वास्त अच्छा रहेगा और आप अपने शांदार समय बिताएंगे, आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में बहुत ब्रिद्धी होगी, आप अपने पुराने कर्ज को चुकाने में आप सफल रहेंगे, बिवाद में पढ़ने से बचें, ब्रिश्चकराशी, आज आपको कोई अच्छी खबर मिल सकती है, दोस्तों के साथ समय बीतेगा, भ्रमण मनुरंजन के लिए कहीं आप जा सकते हैं, धन से जुड़े हर कार्य प्रकती करेंगे, ब्यक्तिगत सुधार और रोमैंस को प्रोच्छाहित किया जाता है, किसे भी इस्तिती से दूर चलें, जो कि अत्यधिक है, सरकारी कारियों में लगतार सफलता प्राप्त होगी, आपके जीवन में खुशहाली का माहुल बना रहेगा, पैसों से जुड़े कुछ मामलों पर आपको विचार करना होगा, धनुराशी, धनुराशी वाले आज घूमने फिरने और पैसे खर्च करने के मूड में होंगे, लेकिन अगर आपने ऐसा किया, तो बाद में आपको पच्टाना पड़ सकता है, आज आपके सारे काम सरालता से होते चले जाएंगे, कई दिशाओं से और कई शेत्रों में आपको प्रसनता का अहसास होगा, आपका दिन बहुत उतार चड़ाओ से भरा रहेगा, आपके जीवन साती के साथ एक जगड़ा आपको तनाव दे सकता है, निवेश के भी योगबंद हैं हैं, मकर राशी, आज का दिन मकर राशी वालों के लिए फल दायक रहने वाला है, उन्नती के योगबंद रहे हैं, नए लोगों से मुलाकात होगी, आपके ब्योसाय में और आय की प्रतिष्ठा में ब्रिद्धी होगी, पैसो को लेकर अनबन हो सकती है, लेंदेन के कुछ मामलों में आप कंजूसे भी करेंगे, राजनिती से जुड़े लोगों को नई जिम्मेदारी मिलेगी, कैरियर में बहतर प्रस्ताव मिलने की उम्मीद है, उल्जे हुए मामलों को सुलजाना आपके लिए आसान हो सकता ह कुम्बराशी, आज आप खाली समय का आनन्द ले सकेंगे, आपका स्वास्त खराब हो सकता है, आज आप आए के नए साधन को अस्थापित कर सकते हैं, आपके लिए आज का दिन बहुत ही उतार चड़ावाला होगा, आपके परिवार वाले किसी छोटी सी बात को लेकर रा पैचान बढ़ेगी, कश्ट और भय आपके मन में बना रहेगा, आर्थे के स्थिति में सुधार होगा, द्योसाइक यात्रा हो सकती है, नए द्योसाइक अनुबंद लाभकारी होंगे, मीन राशी, मीन राशी के जातकों की धर्म में रुची बढ़ेगी, नौकरी में परिश्रम, निष्ठा का अच्छा फल प्राप्थ होगा, यानि आप जो भी इमानदारी से मैनत करते हैं, उसके अच्छे परिडाम आएंगे, मानसिक शान्ति का अनुभव होगा, आपकी र प्रिती रिवाजों को नजर अंदाज न करें, कारे अस्थल पर मान-सम्मान और प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी, ब्यापार करने वाले लोगों को अपने ब्यापार में अच्छा लाप देखने को मिलेगा, कारोबार के सिलसिले में आपको बाहर यात्रा पर भी जाना पड़ सकता है आपने अभी राशी फल 23 जनवरी 2019 के सभी 12 राशियों का राशी फल देखा और सुना आपको राशी फल का ये प्रोग्राम कैसा लगा आप कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर दें और हमारे द्वारा बताये गए राशी फल अपने मित्रों के साथ भी जरूर शेयर करें आपके कुंडली और राशी के ग्राउं के आधार पर आपके जीवन में घटित हो रही घटनाओं में कुछ बदलाव जरूर हो सकता है इसलिए पूरी जानकारी के लिए आप किसी और पंडित या फिर जोतिसी से भी मिल सकते हैं हम फिर आपसे मिलेंगे अपने अगले राशी फल के प्रोग्राम के साथ तब तक के लिए देखते रहें नेक्स्ट नाइन स्प्रिचुल नमस्कार